Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav. तो क्यू एन ए के इस नए पार्ट में अगेन आपके जो सवाल हैं उनके जवाब यहाँ पे मैं आपको दूंगा। स्टार्ट करते हैं आज का जो क्यू एन ए है वो। ओके, तो पहला जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे है इनका, नमस्ते सर, पीजी डिप्लोमा कोर्स की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी और किस साइट पर काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर, करना होगा? B H U N I A I T R में डिप्लोमा कोर्सेज़ की मेरिट के बेसिस पे अलॉट होता है फ्रॉम यूपी। बिल्कुल ठीक है, आपको ऑफिशियल साइट के ऊपर विजिट करना पड़ेगा B H U N I A I T R, ठीक है, और मेरिट के बेसिस पे ही, ठीक है, वहाँ पे, अ, जो आपका सीट है वो अलॉट होता है, ठीक है। तो उसके लिए आप ऑफिशियल साइट जो होता है, ठीक है, इन सेंट्रल इंस्टीट्यूट का, उसके ऊपर विजिट करते रहो, तभी आपको पता चल पाएगा। ओके, बाकी मुझे पता चलेगा तो मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे है, hello good evening sir, sir AIPGT 2024 A R I तेरह हज़ार पाँच सौ तेईस, कैटेगरी रैंक एक हज़ार पाँच सौ बारह, S C category sir, is there any chances for a for seat in government college, please reply. तो चांसेस नहीं है, ठीक है, ऑनेस्टी के साथ मैं आपको बता रहा हूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, प्राइवेट कॉलेज आपको मिल जाएगा, पर गवर्नमेंट कॉलेज के चांसेस नहीं है। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, boss I got a 294 mark in AIPGT, ARI is 882, EWS 178, but sir EWS certificate नहीं बना पा रहे हैं, तो काउंसलिंग अटेंड कर पाएंगे या नहीं, क्या प्रोसेस रहेगा? इसके अलावा इन्होंने बताया है कि सर क्या यूपी में गवर्नमेंट सीट मिलने के चांसेस हैं? जनरल से बिल्कुल चांसेस हैं, ठीक है। इनका पहले मैंने जवाब वैसे दे दिया था, तो आप काउंसलिंग अटेंड कर सकते हो, बट जनरल के थ्रू ही आपको चीज़ें अलॉट होगी, ठीक है, ए डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं है तो, ठीक है। तो काउंसलिंग अटेंड कर सकते हो, डबल ए ट्रिपल सी के थ्रू भी आपको सीट अलॉट हो जाएगी और आपका स्टेट काउंसलिंग के थ्रू आपको मन पसंदीदा सीट मिलने के चांसेस हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने पूछा है, हेलो सर, गैप सर्टिफिकेट क्या होता है, राजस्थान स्टेट काउंसलिंग में चाहिए क्या? गैप सर्टिफिकेट क्या होता है, जैसे कि आपने बी एम एस कंप्लीट किया, यानी कि आपके पास रजिस्ट्रेशन डिग्री आया, उसके बाद में आपने एक साल तक प्रिपरेशन किया किसका, पीजी का, ठीक है। उस दौरान आपने कोई भी कोर्स नहीं किया, यानी कि कोई भी जो कोर्स होता है, ठीक है, जो गवर्नमेंट का अप्रूवल कोर्स है, चाहे वो आपका डिप्लोमा हो या फिर कुछ भी और हो, ठीक है, वो नहीं किया, आप एकदम सिर्फ पीजी का प्रिपरेशन कर रहे थे, ठीक है, और किसी भी चीज़ में कोर्स में एडमिशन नहीं लिया आपने, तो उस एक साल में या उस एक साल का जो ड्यूरेशन रहता है जिसमें आपने कुछ भी कोर्स नहीं ज्वाइन किया या फिर कुछ भी कोर्स नहीं किया, ठीक है, जो गवर्नमेंट अप्रूवल कोर्सेज हैं वो, ठीक है। तो उस कंडीशन में आपको वो एक साल का जो आपका पूरा जो गैप रहता है, ठीक है, जिसमें आपने सिर्फ प्रिपरेशन किया था, कोई कोर्स नहीं किया था, तो उस ईयर को लिए आपका सर्टिफिकेट माँगता है, उसे अपन गैप सर्टिफिकेट करते हैं। मतलब आपका एक साल पूरा गैप हुआ तो उसको अपन एक से गैप सर्टिफिकेट बोलेंगे। अगर वही है कि दो साल तीन साल ऐसे करके आपका रहता है, ठीक है, कि आपने दो साल तीन साल हो गया, आपने कोई भी गवर्नमेंट के अप्रूवल कोर्सेज जो है, ठीक है, उनमें किसी में भी एडमिशन नहीं लिया है, चाहे वो आपका डिप्लोमा हो डिग्री हो, तो उस कंडीशन में आपको उतने साल का गैप सर्टिफिकेट बनाना पड़ता है। ये गवर्नमेंट सर्टिफिकेट होता है जो आपको पचास रुपये या सौ रुपये के स्टाम्प के ऊपर बनाना पड़ता है, ठीक है, जिसमें आपको <clears throat> लिखवाना पड़ता है, ठीक है, कि आपने इस टाइम से लेकर के इस टाइम तक कोई कोर्स नहीं किया, ठीक है, और या फिर उसमें लिखा रहता है, पूरा फॉर्मेट आपको मिल जाएगा जब आप नोटरी वगैरह के पास में जाओगे तो, ठीक है। तो ऑलरेडी रहता है फॉर्मेट, उसको प्रिंट करवाना रहता है और वहाँ पे बस आपका कितना साल का गैप है उसको आपको करवाना रहता है। तो ये स्टेट काउंसलिंग सेंट्रल काउंसलिंग दोनों में अगर आपका गैप है तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। Now next query को अपन आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने बोला है hello sir, I have complete my UG in Karnataka and my registration is Karnataka itself. I am from Rajasthan, so to be applicable in state counselling do I need to transfer my registration, kindly reply. तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, ठीक है, और बहुत सारे बच्चों को भी मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं उनके एक बार बुलेटिन को मैं एक बार पढ़ूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे कई स्टेट्स ऐसे होते हैं जहाँ से अगर आप यूजी की डिग्री किए रहते हो, जस्ट लाइक उत्तराखंड, ठीक है, तो वहाँ के पीजी काउंसलिंग के लिए भी आप एलिजिबल रहते हो, ठीक है। ये चीज़ मैं जब इंफॉर्मेशन बुलेटिन पढ़ रहा था तब मुझे पता चला, ठीक है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। तो वहाँ पे आप रिजर्वेशन में तो नहीं आओगे, लेकिन उस स्टेट की स्टेट काउंसलिंग आप अटेंड कर सकते हो। कर्नाटका के विषय में क्या है ये मुझे देखना पड़ेगा एक बार इनका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, ठीक है, तभी मैं थोड़ा अच्छे से डिटेलिंग से बता पाऊँगा। बट बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो बच्चे अभी जिस स्टेट में किए हैं, मतलब मान के चलो उनका राजस्थान का था, ठीक है, डोमिसाइल, लेकिन उन्होंने अपने यूजी महाराष्ट्र या कर्नाटका या फिर किसी और अदर स्टेट जैसे उत्तराखंड में किए हैं, तो उस कंडीशन में नोटिफिकेशन में कई जगह ये मेंशन था कि आप एलिजिबल रहोगे स्टेट काउंसलिंग के लिए अगर आपने उसके यूनिवर्सिटी, मतलब उस स्टेट की यूनिवर्सिटी के अंदर में अगर आप आते हो तो वहाँ से यूजी किया है, तो ऐसा करके कहीं में मेंशन था, ठीक है। तो ये चांसेस है कि आप अटेंड कर सकते हो, बट मैं एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में देख करके कंफर्म करके आपको बताऊँगा कि प्रीवियस ईयर क्या था, ठीक है। और वही है कि ट्रांसफ़र कराना कब कराना पड़ता है, ठीक है। देखो आप राजस्थान से हो, ठीक है, तो राजस्थान के अगर स्टेट काउंसलिंग आपको अटेंड करना है तो उसके लिए आपको ट्रांसफ़र कराना पड़ेगा, ठीक है। बाकी आपको सेंट्रल की करनी है, ठीक है, या कर्नाटका की करनी है, तो वो आपका लास्ट का प्रोसेस रहता है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर ट्रांसफ़र वगैरह कराने का, ठीक है। बट वही है कि आप करा सकते हो, ओके, आपके ऊपर है। और इसका मैं एक बार डिटेलिंग से देख करके बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, गुड इवनिंग सर, मार्क दो सौ इकचालीस है, कैटेगरी ओबीसी रैंक तीन हज़ार छियासी है, सॉरी ए आर आई रैंक तीन हज़ार छियासी है, कैटेगरी रैंक एक हज़ार चार सौ चार है। सर एमपी में गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या? इसके अलावा इन्होंने पूछा है सर महाराष्ट्र का गवर्नमेंट एडेड कॉलेज मिल सकता है क्या सेंट्रल काउंसलिंग में क्लिनिकल सब्जेक्ट में? देखो वैसे मैंने इसका तो पहले का आंसर बता दिया था, ठीक है, क्या चांसेस हैं, ओके। और यहाँ पे मैं ये बोलूँगा, ठीक है, सबसे पहले बात तो वही है कि स्टेट के थ्रू ही चांसेस बनता है, बाकी सेंट्रल के थ्रू तो चांसेस नहीं बनता गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का। अब अगर आप बोल रहे हो कि गवर्नमेंट एडेड कॉलेज, तो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज में क्लिनिकल मैं नहीं बोल सकता, ठीक है, क्लिनिकल ब्रांचेस के चांसेस कम है, लेकिन हाँ वहाँ चांसेस हैं, ठीक है, कि वहाँ पे भी आपको मिल जाए, ठीक है, लेकिन वो काउंसलिंग अटेंड करने पे ही पता चलेगा सेकंड या थर्ड राउंड में, ठीक है। बाकी वही है कि आपका यहाँ पे भी स्टेट काउंसलिंग में थर्ड राउंड में ही जो भी चांसेस है वो बनता है, थर्ड या मॉप अप राउंड में, ओके। और वही है क्लिनिकल का तो मैं नहीं बोलूँगा, ठीक है, जो भी आपको सब्जेक्ट मिलेगा वो उसी टाइम ही डिसाइड हो पाएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा इन्होंने पूछा है सर प्राइवेट कॉलेज लेना सही रहेगा क्या? तो देखो आपके ऊपर है, अगर आप मेरे अनुसार अगर आप अफोर्ड कर पाते हो, ठीक है, तो आप प्राइवेट कॉलेज ले लो, ठीक है। अगर आपको क्लिनिकल में ही करना है तो अगर अच्छे कॉलेजेस भी है बहुत सारे जो आप ले सकते हो, बट आपको ऐसा लगता है कि नहीं आप प्राइवेट कॉलेज नहीं कर पाओगे, ठीक है, तो उस कंडीशन में मत लो। लेकिन वही है कि साल भर बात करने से ज़्यादा बेटर है, मैं ये बोलूँगा गवर्नमेंट प्राइवेट उतना ज़्यादा बाद में आपके डिग्री के हिसाब से मैटर नहीं करता, ठीक है, क्योंकि आज तक तो मैंने ये नहीं देखा है। हाँ ये बात अलग है कि प्रैक्टिकल एक्सपोजर मैटर करता है, ठीक है, उसी के बिहाफ पे ही अपन इंस्टीट्यूट्स को जज करते हैं, डिग्री तो सेम ही रहता है सभी का, ठीक है, तो उसका उतना कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर आपको क्लिनिकल में करना है तो आसानी से आपको मिल जाएगा, ठीक है, प्राइवेट कॉलेज, बट यही है, और वो भी क्लिनिकल सब्जेक्ट भी मिल जाएगा, ठीक है, पर गवर्नमेंट में अपन नहीं बोल सकते, ओके। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे है, सर पीजी में एक बार एडमिशन ले लेने के बाद में क्या हम दोबारा AIPGT 2025 के लिए एग्ज़ाम दे सकते हैं? तो बिल्कुल आप दे सकते हो एक बार एडमिशन लेने के बाद में, लेकिन यहाँ पे आप पेपर तो दे लोगे, लेकिन पेपर में अगर अच्छा नंबर आ जाएगा तो आपको उस कॉलेज का बॉन्ड भरना पड़ेगा, तभी जा कर के आप जो है दूसरे इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन ले पाओगे, ठीक है। मतलब वही है, साल भर बात करने से ज़्यादा बेटर यही मैं बोलूँगा, अगर आप ले लियो है एडमिशन तो उसी को ही कंटिन्यू करो, ठीक है। अगर नहीं लिए हो तो पूरे एक साल पूरा अच्छे से प्रिपरेशन करो, क्योंकि आधा नाव पे सवार होने से ज़्यादा बेटर है। एक तो अगर आप ले रहे हो एडमिशन तो पूरा वो कोर्स को एमडी को कंप्लीट करो, जो भी जिस सब्जेक्ट में लिए है। अगर नहीं ले रहे हो तो पूरा तैयारी के साथ में एक साल और मेहनत करो, ठीक है। वरना आपका साल भी बर्बाद होगा, आप प्रिपरेशन भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। और यहाँ पे आप रहोगे तो फिर बॉन्ड भी भरना पड़ेगा, तो ऐसा प्रॉब्लम रहेगा। उससे ज़्यादा बेटर यही है, बट एग्ज़ाम दिला सकते हो, ये आपके ऊपर है, एक्सपीरियंस वगैरह या फिर और कुछ के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेरी है, hello sir, I have got my answer, thank you so much, but last year में मेरा रैंक पर गवर्नमेंट कॉलेज का सॉरी गवर्नमेंट कॉलेज का सिर्फ रचना और क्रिया ही मिला है, मुझे संहिता में करना है। और इन्होंने पूछे हैं आगे जाकर प्रैक्टिकल करनी है तो क्या अदक तंत्र में पीजी करना वर्थ है क्या? देखो सॉरी प्रैक्टिस करना है तो अगत तंत्र में जो है पीजी करना वर्थ है क्या, तो ये आपके ऊपर है, ठीक है, ये मैटर नहीं करता, ठीक है कि देखो प्रैक्टिस करने के लिए क्लिनिकल सब्जेक्ट होना मेरे हिसाब से थोड़ा ज़रूरी है, ठीक है। बाकी अदक तंत्र में करोगे उसके बाद में भी आप कर सकते हो, कोई नो डाउट, बहुत सारे करते हैं, वो आपके इंटरेस्ट के ऊपर मैटर करता है। मेरे हिसाब से ऐसा भी नहीं है कि आपका क्लिनिकल सब्जेक्ट हो तभी आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे नाम देखे हैं, आप उसको उदाहरण भी देख सकते हो, जिन लोग नॉन क्लिनिकल सब्जेक्ट में पीजी किए हैं और उन लोग का नाम चलता है आजकल, ठीक है। मैं यहाँ पे नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, आप नेट पे सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। मोस्ट ऑफ द लोग नॉन क्लिनिकल में जिन लोग किए हैं, लेकिन उनका इंटरेस्ट क्या था, क्लिनिकल था, इसी वजह से उनका क्लिनिकल बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने क्लिनिकल में किया है बट अभी एकेडमिक में गए हैं, ठीक है, उनका प्रैक्टिस प्रैक्टिस कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे आपके इंटरेस्ट के ऊपर मैटर करता है, ठीक है। आप कोई भी सब्जेक्ट में पीजी करो, अगर आपका इंटरेस्ट है प्रैक्टिस करने में, ठीक है, क्लिनिकल में इंटरेस्ट है, मतलब कि पेशेंट देखने में, तो आप ऑटोमेटिकली आयुर्वेद की चीज़ों को समझते जाओगे और सीखते जाओगे। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको क्लिनिकल सब्जेक्ट हो। हाँ, ये बात अलग है कि क्लिनिकल सब्जेक्ट रहता है तो आपको थोड़ा अच्छा एडवांटेज या फिर उसका जो ये बोल सकते हैं एक्सपोज़र है, ठीक है, उसके भी आप पे कॉन्फिडेंस लेवल और बूस्टअप होता है, ठीक है। बट वो अगर आपके अंदर में रहेगा तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, वो मैटर नहीं करता है, ठीक है, क्लिनिकल नॉन क्लिनिकल से। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, गुड इवनिंग सर। अच्छा, इनका ही था, ठीक है, कि कैटेगरी रैंक दो सौ सत्तर था, फ्रॉम महाराष्ट्र, मुझे संहिता में पीजी करना है तो government college only should attend central counselling और स्टेट काउंसलिंग। तो बिल्कुल आपको स्टेट काउंसलिंग सेंट्रल काउंसलिंग दोनों के थ्रू आपको संहिता मिल जाएगा, ठीक है। और वही है कि स्टेट के थ्रू हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा संहिता जो का जो ब्रांच है वो, ठीक है। और सेंट्रल के थ्रू भी मिल जाएगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा चांसेस वही दस बीस परसेंट ऊपर नीचे रहेगा, ठीक है, बट मिल जाएगा दोनों में, ओके।
फिर नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, good morning sir, A I P G T A R I one thousand four hundred fifty nine, fifty six, category rank four hundred sixty nine, general category Rajasthan state, is there any chances for a government seat, mark two seventy seven. बिल्कुल चांसेस बनता है, ठीक है। सेकंड या थर्ड राउंड में स्टेट काउंसलिंग के थ्रू आपका चांसेस बनता है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाए, ठीक है। तो स्टेट काउंसलिंग में बनता है, सेंट्रल काउंसलिंग में नहीं बनता। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, and sir last year general category का दो सौ सैंतालीस मार्क और, सैंतालीस मार्क और डीजी मिल गया था एमपी में गवर्नमेंट कॉलेज में, बट उससे ज़्यादा मार्क वाले ओबीसी के कैंडिडेट को कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था। It's because of seat reservation and number of OBC candidate ज़्यादा होने के वजह से। दैट, दैट मीन्स कि ओबीसी का कट ऑफ जनरल से भी ज़्यादा जाता है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता, ठीक है। देखो जनरल में भी <laughs> देखो ऐसा कुछ नहीं है, सबसे पहले मैं बता देता हूँ। देखो जो जनरल की सीट रहती है वो ओपन रहती है, ठीक है, उसके ऊपर ओबीसी के कैंडिडेट भी एडमिशन ले सकते हैं, ओके। अगर जनरल में ईडब्ल्यूएस है तो वो रिजर्व रहता है, ये मैं मानता हूँ, ठीक है। लेकिन जनरल के जो सीट रहती है वो क्या रहता है आपका, ओपन रहती है, मतलब उसके ऊपर एससी भी ले सकता है एडमिशन, एसटी भी ले सकता है, ओबीसी भी ले सकता है। मतलब पहले क्या देखते हैं, मैं काउंसलिंग में बारे में बता देता हूँ। जब आप कोई भी रिजर्वेशन वाले कैटेगरी में, जैसे एग्जांपल के लिए जनरल की पचास सीट है, ठीक है, ओबीसी की दस सीट है। अब यहाँ पे जब आपका भरा जाएगा, ठीक है, सीट्स फिलअप किए जाएंगे, तो यहाँ पे आपका रैंकिंग बेस पे होगा। अब ये जो रैंकिंग बेस रहेगा, इसमें अगर स्टार्टिंग के तीस कैंडिडेट क्या निकले आपके, जनरल निकले, बाद में जो आपके बीस कैंडिडेट थे, ठीक है, वो कि-, क्या निकले, ओबीसी निकले, तो कैसे भरेगा मैं बता रहा हूँ। जो स्टार्टिंग के जो बी-, तीस कैंडिडेट हैं वो जनरल की सीट ले लेंगे, बीस में से दस जो कैंडिडेट रहेंगे वो आपके ओबीसी की सीट ले लेंगे, और बचे हुए जो दस ओबीसी के कैंडिडेट रहेंगे वो जनरल की सीट ले लेंगे। समझ रहे हो? मतलब जनरल की सीट नाम बस के लिए है कि हाँ ये जनरल के लिए, मतलब इसके ऊपर सभी लोग कर सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई रिजर्वेशन वाला नहीं रहता, तो वो आपको मिल जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो जनरल के ऊपर सभी लोग, चाहे वो एस टी एक भी रहते तो भी उनको मिल जाता, ठीक है, ओबीसी भी रहेंगे तो भी उनको मिल जाएगा। बस ये है कि ओ, जो ओबीसी है, एस टी एस सी है, इनकी सीट जनरल नहीं ले सकता, या फिर एस टी की सीट एस ओबीसी नहीं ले सकती, ओबीसी की सीट एस टी नहीं ले सकता, जनरल की सीट सभी लोग ले सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता है, ओबीसी का जनरल वो, वो वाला मैटर नहीं करता, ठीक है, जैसा आप बोल रहे हो। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, can you please guide me regarding double A triple C counselling, can I apply for it or not? I got A I P G T two thousand twenty four A R I sixteen thousand five hundred thirty nine and S C category rank one thousand nine hundred fifteen, score is one hundred. So can I get admission in private college if any?
colleges, what course should be I get. सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है, इस वजह से आप अगर इन केस अगर कट ऑफ डिक्रीज़ हुआ तब आप जो है एक बार प्राइवेट कॉलेज के लिए अप्लाई कर पाओगे। अभी फ़िलहाल के लिए तो अभी आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है, तो मैं आपको नहीं बोलूँगा कि आप अभी यहाँ पे काउंसलिंग अटेंड करो करके, ठीक है। अगर लास्ट में अगर कुछ आया नोटिफिकेशन तो उस कंडीशन में बता दूँगा, बट अभी अगर आप अप्लाई अभी नहीं कर पाओगे, ठीक है, मतलब फॉर्म भी नहीं भर पाओगे, ठीक है, क्योंकि अभी एलिजिबल जो स्कोर है वो 106 था। ओके, और नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो उन्होंने पूछा है hello sir, my mark is 309, A R I 599, S C category rank 22, central college में सीट मिल जाने के चांसेस हैं। बिल्कुल आपको सीट मिल जाएगा, सेंट्रल इंस्टीट्यूट में सीट मिल जाएगा, ठीक है, आराम से मिल जाएगा, बट कौन से इंस्टीट्यूट है ये नहीं बोल सकता, पर सेंट्रल में मिल जाएगा, ये कंफर्म है। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, good morning sir, mark 325 है, ए आर आई 285 है, O B C 118 है, डोमिसाइल पंजाब का है, want to get M S gynae obs seat since there is no clinical seat in Punjab and less chances of getting it in central institute, what is the future advice to get M S in other state government colleges, also how to know which state colleges are better for the clinical ex-, experience, please knowledge term if you could help. तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको एम एस गायना ऑप्स की सीट चाहिए, ठीक है, हाँ मिल जाएगा, ठीक है। पहले तो, तो यहाँ पे non clinical seat in Punjab, तो देखो सबसे पहले तो ये मैं बोलूँगा सेंट्रल के थ्रू ट्राई करो, सेंट्रल इंस्टीट्यूट में मैं नहीं बोलूँगा कि सेंट्रल इंस्टीट्यूट में आपको जो है एम एस में गायना की जो सीट है वो मिल पाएगा, लेकिन सेंट्रल काउंसलिंग के थ्रू ऑल ओवर इंडिया में आपको गायना की सीट मिलने के चांसेस हैं, ठीक है, ये मैं बोलूँगा। वो भी सेकेंड एंड थर्ड राउंड में ज़्यादा चांसेस हैं, पर चांसेस बिल्कुल बनते हैं। ओके, अगर आपका पंजाब में नहीं है तो उस कंडीशन में मैं ये बोलूँगा सेंट्रल इंस्टीट्यूट में ट्राई करने से ज़्यादा बेटर ऑल ओवर इंडिया में टॉप 10 कॉलेजेस के मैंने ऑलरेडी लिस्ट दे दिया है, ठीक है, आप वहाँ पे ट्राई कर सकते हो। वहाँ चांसेस आपका बनता है कि आपको सेकंड एंड थर्ड राउंड में सेंट्रल काउंसलिंग के थ्रू आपको जो आपकी जो मन पसंदीदा ब्रांच है वो आपको अलॉट हो जाए, ठीक है, तो उसका चांसेस रहेगा, लेकिन उसका भी चांसेस थोड़ा सा कम रहेगा, ठीक है, और चांसेस है ज़्यादा, अभी जा कम बोलूँगा, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया मिल जाएगा, ऑल ओवर इंडिया मिल जाएगा, ठीक है, उसके चांसेस ज़्यादा है, मतलब 50% मतलब जो हाईएस्ट चांसेस हैं वो है, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया में।
जो सिर्फ, लेकिन सेंट्रल इंस्टीट्यूट में चांसेस नहीं है, ठीक है, वहाँ पे कम चांसेस, अगर चांसेस भी बोलोगे तो पाँच परसेंट बोलूँगा मैं, लेकिन सेंट्रल काउंसलिंग के थ्रू ऑल ओवर इंडिया की जो पंद्रह परसेंट की जो सीट की एडमिशन होती है उसमें चांसेस हैं, ठीक है, उसमें मिल जाएगा मेरे हिसाब से तो। अब यहाँ पे वही है, मैंने टॉप टेन कॉलेजेस की लिस्ट बना दी है, ठीक है, वो वीडियो आप देख लेना तो उससे आपको पता चल जाएगा कि कौन से कौन से अब सेंट्रल के अलावा और कौन से कौन से छः कॉलेजेस हैं जहाँ आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, वहाँ का क्लिनिकल एक्सपोजर अच्छा रहता है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है, hello sir, I just saw your YouTube video and uh, come to ask a question regarding AIPGT. I have 237 rank and I am from Maharashtra. What I uh, what is the possible seat I can get? OBC category rank 94. तो देखो देखो आप सेंट्रल काउंसलिंग भी अटेंड करोगे तो भी आपको सीट मिल जाएगा, ठीक है, और स्टेट काउंसलिंग अटेंड करोगे तो तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको मन पसंदीदा सीट मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा है कि सेंट्रल इंस्टीट्यूट का मैं नहीं बोल सकता, सेंट्रल इंस्टीट्यूट में नॉन क्लिनिकल वो आपको सेकंड या थर्ड राउंड में मिलने के चांसेस रहेंगे, चांसेस रहेंगे ये बोल रहा हूँ मैं, मिल ही जाएगा करके नहीं बोलूँगा, ठीक है। लेकिन स्टेट काउंसलिंग के थ्रू आपको अच्छे से जो कॉलेज है आपके महाराष्ट्र के, वहाँ आपको आसानी से एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा स्टेट काउंसलिंग अटेंड करो, उसमें आपको मन पसंदीदा जो सीट है वो आराम से मिल जाएगा स्टेट काउंसलिंग के थ्रू। बाकी सेंट्रल के थ्रू भी ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है, सेकंड राउंड तक दोनों को बैलेंस बना करके आपको, ताकि पता चल जाए कि सेंट्रल इंस्टीट्यूट में भी कोई सीट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो सेकंड राउंड तक वहाँ कर सकते हो। फिर एग्जिट लेकर के महाराष्ट्र की स्टेट काउंसलिंग से अगर वहाँ पे नहीं मिला तो मन पसंदीदा सीट ले लेना, तो दोनों आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। पर स्टेट काउंसलिंग में ज़्यादा चांसेस है, चांसेस दोनों में है गवर्नमेंट सीट मिलने के, ठीक है, मतलब दोनों में मिल जाएगा कंफर्म है, लेकिन आपका स्टेट में ज़्यादा चांसेस है। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, सर 178 मार्क है और शल्य सीट चाहिए, कोई स्टेट में मिल सकता है क्या प्राइवेट में? देखो चांसेस हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अब देखो इसमें आपका डबल ट्रिपल सी के जगह अगर आप महाराष्ट्र, कर्नाटका, ठीक है, या फिर आप उत्तराखंड से हो तो यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो, यहाँ पे चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं कि आपको सीट मिल जाए प्राइवेट कॉलेज का, ठीक है। राजस्थान से भी हो, सॉरी गुजरात से भी हो तो भी चांसेस हैं, ठीक है, कि आपको सीट मिल जाए, ठीक है। अब यहाँ पे वही है कि स्टेट काउंसलिंग आपको अटेंड करना पड़ेगा वहीं पे, ठीक है, इन तीनों में से जिस स्टेट के हो आप तो वहाँ का आपका करना पड़ेगा। यूपी में भी चांसेस हैं नो डाउट, ठीक है, तो चांसेस बिल्कुल बनते हैं, लेकिन जहाँ प्राइवेट कॉलेजेस नहीं है वहाँ अगर आप ट्राई करोगे, मतलब वहाँ के अगर आप हो तो चांसेस नहीं है कि आपको सीट मिल पाए, ठीक है। तो चांसेस बिल्कुल है अगर आपके स्टेट में प्राइवेट सीट है तो, प्राइवेट कॉलेजेस है तो, ठीक है। और more chances Karnataka and Maharashtra में अगर हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है हंड्रेड परसेंट कि आपको मिल जाए। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, गुड मॉर्निंग सर, मार्क जो है दो सौ चौवन है, ए आर आई दो हज़ार चार सौ तीन है और स्टेट महाराष्ट्र है, O B C category, category rank एक हज़ार पचहत्तर है। इनका पहला क्वेश्चन है, sir any chances to get a clinical and non clinical seat in government college और government aided college and private college. तो सबसे पहले तो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए बोलूँगा मैं, तो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए चांसेस कम है, ठीक है। महाराष्ट्र स्टेट की काउंसलिंग अगर ट्राई करोगे तो वहाँ पे थर्ड या मॉप अप राउंड में ही बनते हैं चांसेस, जो दस से बीस परसेंट ही है, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज का। लेकिन गवर्नमेंट एडेड कॉलेज आपको महाराष्ट्र स्टेट से हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज आपको मिलने के बिल्कुल चांसेस हैं, ग्यारह गवर्नमेंट एडेड कॉलेज हैं, ठीक है, महाराष्ट्र में, तो वो आपको मिल जाएगा। प्राइवेट कॉलेज भी आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट एडेड और प्राइवेट कॉलेज इनके चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज के नहीं है, और वो भी स्टेट कोटा के थ्रू, ठीक है। तो स्टेट कोटा के थ्रू ही आपको मिलेगा, मतलब स्टेट काउंसलिंग के थ्रू। ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग अगर करोगे, ठीक है, तो उसके थ्रू मिलने के चांसेस नहीं है, ठीक है। उसके थ्रू सिर्फ आपको डीम टू बी यूनिवर्सिटी वगैरह आप, आपको अलॉट हो सकता है, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता। लेकिन गवर्नमेंट एडेड कॉलेज आपको स्टेट काउंसलिंग के थ्रू मिल जाएगा, ठीक है, महाराष्ट्र स्टेट की। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, hello sir, my A R I is eleven thousand seven hundred thirty eight, category O B C non creamy layer, rank पाँच हज़ार अड़सठ, I am from Haryana, B M S done from U P, can I get a clinical branch in private college of Haryana? नहीं, क्लिनिकल ब्रांच नहीं बोल सकता, ठीक है। चांसेस है कि आपको वहाँ पे सीट मिल जाए, ठीक है, लेकिन क्लिनिकल ब्रांच नहीं बोल सकता। और यूपी में आपका चांसेस है, यूपी में क्योंकि ज़्यादा प्राइवेट कॉलेजेस हैं, ठीक है। अच्छा, आप हरियाणा से हो बट बी एम एस आपने यूपी से किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूपी के एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन देख लूँगा, ठीक है। अगर यहाँ पे भी जैसे उत्तराखंड वाला टाइप अगर सिस्टम रहा तो आप यूपी में ट्राई करो, वहाँ पे ज़्यादा चांसेस रहेगा, ठीक है, कंपेयर देन हरियाणा के। पर मैं ये क्लिनिकल नॉन क्लिनिकल नहीं बोल सकता, ठीक है। अगर वही है कि फाइव थाउजेंड आपका ई आर आई रहता तो चांसेस ज़्यादा था कि आपको क्लिनिकल मिल जाए, बट इसमें आपको सीट मिल जाएगा ये मैं बोलूँगा, ठीक है, कि चांसेस है कि सीट मिल जाए, दस से बीस परसेंट चांसेस है कि आपको मिल ही जाएगा, ठीक है, मिल जाएगा मेरे हिसाब से तो प्राइवेट कॉलेज में। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, hello I come from Maharashtra, I feel for E W S quota, I have a E W S certificate, I W I have E W S centre in this month, I have O B C certificate of Maharashtra non creamy layer plus validity receipt.
Can I change caste in Maharashtra counselling to OBC for admission? तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। जैसे मैंने हर बच्चे को बताया है, मैं आपको भी बोलना चाहूँगा, ठीक है, कि जब आप फाइनल फिलअप कर देते हो एग्ज़ाम के टाइम में तो वही आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपका चलेगा, ठीक है। वहाँ पे आपका बाद में अगर कुछ बन जाता है तो वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो जो आपका एडमिशन के टाइम में यानी कि फॉर्म फिलिंग के टाइम में आपने भरा था, ठीक है, सॉरी फॉर्म फिलिंग के टाइम में, एग्ज़ाम के टाइम में वही आपका चलेगा, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग ही आपको काउंसलिंग अटेंड करना पड़ेगा और उसको चेंज नहीं करा सकते आप बाद में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, hello sir, I am from Maharashtra, my A R I is three thousand seven hundred ninety one, S C category rank two sixty three, can I get government college seat? Chances है, ठीक है, लेकिन स्टेट काउंसलिंग के थ्रू ही चांसेस बनता है, वो भी थर्ड राउंड में, ठीक है, थर्ड या मॉप अप राउंड में, ओके। तो चांसेस है, लेकिन वही है कि लास्ट आपका जो राउंड है थर्ड या मॉप अप राउंड, वहाँ पे ही चांसेस बनता है, जिसके 10 से 20% चांसेस हैं। बाकी गवर्नमेंट एडेड कॉलेज आपको आसानी से मिल जाएगा, ओके। नाउ नेक्स्ट क्वेरी है, hello sir, my A R I rank is 400 and general category rank is 130, will I get clinical और non clinical seat in central college? तो देखो सेंट्रल कॉलेज का तो मैं नहीं बोल सकता, बाकी आपको हाँ वहाँ पे ट्राई कर सकते हो, ठीक है, जो आपका clarification second and third round में हो जाएगा, बट आपको ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है, सीट अलॉट हो जाएगा, ठीक है, डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग के थ्रू, ये मैं बोल सकता हूँ, बट सेंट्रल का कंफर्म नहीं बोल सकता, वहाँ पे आपको एक बार अटेंड करके देखना पड़ेगा, जिसका clarification second and third round में होगा, बट ऑल ओवर इंडिया की काउंसलिंग में आपको सीट मिल जाएगा, ठीक है, सेंट्रल कॉलेजेस में नहीं बोल सकता मैं। नेक्स्ट क्वेरी है यहाँ पे, hello sir, doctor Raj here, sir MD रोग निदान करने के बाद क्या हम प्राइवेट लैब ओपन कर सकते हैं और pathologist all modern investigation allow है और लाइसेंस मिलता है? तो नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। प्राइवेट लैब आप जो है ओपन नहीं कर सकते, ठीक है, मतलब वहाँ पे आपका कुछ क्राइटेरियाज हैं, ठीक है, वो आपका छूट मिलेगा, लेकिन ऐसा है कि लैब ओपन करके जैसे जो अभी मॉडर्न के डॉक्टर्स करते हैं, ठीक है, वैसा आप नहीं कर सकते। बाकी कुछ कुछ इन्वेस्टिगेशन आपको अलाउ किया जाता है, ठीक है, सभी आपको अलाउ नहीं किया जाता है, ठीक है। तो वो जो है आप क्या है, जो भारत का राजपत्र है, ठीक है, उसमें आप देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ें जो है वो अप्रूवल मिला हुआ है, उससे आपको क्लियरिफिकेशन होगा, ठीक है। बाकी बहुत ज़्यादा छूट नहीं है, ओके। नो नेक्स्ट क्यूरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो, तो इसके आगे का जो क्यूरी है, ठीक है, उसके जवाब मैं नेक्स्ट क्यू एन ए में दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।